Hello friends, welcome back to my channel. मैं Sneha. आज मैं आपके साथ डहेलिया का प्लांट लेकर के आई हूँ। डहेलिया इस समय बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग कर रहा है, आप देख सकते हैं प्लांट जो है कितने ज़्यादा हेल्दी हैं। ये प्लांट बिल्कुल फ्री में तैयार हुआ है, मतलब फ्री में तो मैंने सारे ही प्लांट तैयार किए हैं, लेकिन ये एक मतलब किचन वेस्ट कंपोस्ट में बना रही थी, तो उसमें मैंने इसका जो रूट होता है ना, जो बल्ब होते हैं, ट्यूबर होते हैं, उनको मैंने डाल दिया था और पता नहीं कब तक पड़ा हुआ था। जब मैंने कंपोस्ट को भर के रखा इस डिब्बे में, इस कंटेनर में, तो ये अपने आप इसमें से ग्रो हो गया। अब आप देख सकते हैं ये पूरी कंपोस्ट है, इसमें ये मेरी किचन वेस्ट कंपोस्ट है सारी, जिसकी वजह से प्लांट इतना ज़्यादा हेल्दी है। आप प्लांट की कंडीशन देख सकते हैं, इतना जितना हेल्दी ये प्लांट है, इतना हेल्दी कोई सा भी प्लांट नहीं है। इसके बाद ये वाला प्लांट भी अच्छा हेल्दी था, जिसके फ्लावर मैं आपको दिखा दूँ। तो जब बहुत ज़्यादा हेल्दी प्लांट होता है तो फ्लावर कैसे निकलते हैं, और थोड़ा कम हेल्दी होता है तो फ्लावर कैसे निकलते हैं। तो इन फ्लावर के देखिए साइज़ थोड़े से छोटे हैं, ऐसा नहीं है कि एकदम मतलब छोटे हैं, इनका साइज़ भी काफ़ी बिग है। लेकिन जो ये वाला प्लांट है ना, इसका साइज़ देखिए, इनके साइज़ देखिए कितने बिग साइज़ के फ्लावर हैं, आप देख सकते हैं इतने ज़्यादा सुंदर इनके फूल हैं। और कलर तो <laughs> मतलब पूछिए ही मत कि कलर कितना ज़्यादा खूबसूरत है। एक एक फ्लावर इतना ज़्यादा, मतलब कि मैं दो हाथ लगा दूँ ना तो तो भी मतलब ये बड़ा है मेरे दोनों हाथों से मिला करके, इतने बड़े बड़े फूल हैं इनके। देखिए ब्रांच बिल्कुल झुक गई है। तो आपको यही बताना है कि अडे सॉरी डहेलिया की आप किस तरह से देखभाल करें कि आपके जो फ्लावर है वो भी बिग साइज़ के आएँ और प्लांट भी आपका हेल्दी रहे। सबसे पहले तो इसमें पेस्ट अटैक की बात कर दूँ तो इसमें लीफ कर्लिंग की प्रॉब्लम बहुत जल्दी आती है, जो कि आपको परेशान कर देगी। मुझे भी ये चीज़ें फेस करनी पड़ती है। देखिए थोड़े टाइम के लिए मैं बाहर चली गई थी, जिसकी वजह से मेरे प्लांट पे भी ये अटैक हो गया है। देखिए लीफ कर्ल हो जाती है और ये इतना बुरा सा मतलब एक वायरस की तरह है, जो कि आपके प्लांट को एक प्लांट में हो गया तो धीरे धीरे करके सारे प्लांट में ये पहुंचा देगा। इसलिए ध्यान रखिए, इस पर फंगिसाइड और इंसेक्टिसाइड के स्प्रे टाइम टू टाइम आप करते रहिए, जिससे आपके प्लांट में कोई ऐसी प्रॉब्लम देखने को ना मिले। और बड़े फूल लाना है तो आप अच्छा प्लांट को मतलब इतना न्यूट्रिएंट्स दीजिए कि प्लांट को फर्टिलाइज़र की मतलब फूड की कमी बिल्कुल ना हो, तो प्लांट आपका बहुत अच्छा रहेगा, बहुत ही हेल्दी ग्रो होगा। आप देख सकते हैं जितना अच्छा फर्टिलाइज़र तो पूरा फर्टिलाइज़र में लगा हुआ और प्लांट किस कदर अच्छे से ग्रो हो रहा है। तो जितना अच्छा आप इसको फर्टिलाइज़र देंगे, क्योंकि ये बहुत ही हैवी फीडर प्लांट है। आप देखिए छोटे छोटे फूल जिनमें खिलते हैं उनको फूड की ज़रूरत कम होती है, लेकिन जिनमें इतना बड़ा बिग साइज़ का फूल खिलेगा ना, उसको तो और ज़्यादा नीड होगी ना थोड़ी सी फर्टिलाइज़र की। तो इसलिए एक हैवी फीडर प्लांट है, इसको ग्रोथ के लिए भी थोड़ी सी एनर्जी मतलब इसको फास्फोरस बहुत ज़्यादा पसंद है, जिसमें कि आप डीएपी दे सकते हैं और बोन मिल आप इसको दे सकते हैं। हर महीने आप मतलब बोन मिल दीजिए या तो डीएपी दीजिए। तो मैंने तो रिपोर्ट कर दिया, उसके बाद दिया ही नहीं था फर्टिलाइज़र। बाद में अभी आ करके थोड़े टाइम से मैंने इनको थोड़ा सा फर्टिलाइज़ किया है, और जो खाद में लगा है उसमें तो और भी कुछ फर्टिलाइज़र नहीं दिया, वो सिर्फ किचन वेस्ट कंपोस्ट में लगा हुआ है। और उसकी ग्रोथ एक और लगा है, ये देखिए, ये भी बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहा है। इसमें भी बहुत अच्छे से बर्ड्स बननी शुरू हो गई हैं।
तो ये इस तरह से। बाकी देखिए इनमें बहुत अच्छा न्यूट्रिएंट्स नहीं मिला है तो ये प्लांट अनहेल्दी से हैं मतलब उतने ज़्यादा खूबसूरत नहीं तैयार हैं। उनकी पत्तियाँ देखिए छोटी छोटी सी पत्तियाँ हैं पीली पीली सी, और जिनमें अच्छी खाद मिल रही उनकी पत्तियाँ ही देख करके आप समझ सकते हैं कितना सुंदर हेल्दी प्लांट ग्रो हो रहा है। ये प्लांट भी मेरा बहुत अच्छा हेल्दी था। इधर के जितने प्लांट थे सारे ही बहुत अच्छे हेल्दी थे। तो बिग साइज़ के फूल लाने का यही तरीका है कि आप प्लांट को अच्छा फर्टिलाइज कीजिए, बहुत अच्छे से उसको फर्टिलाइज़र दीजिए तो आपका प्लांट जो फ्लावर हैं बहुत ही बिग साइज़ के आएँगे। आप यहाँ पे देख सके, सकते हैं जितने भी फ्लावर हैं मेरे, काफ़ी बिग साइज़ के फ्लावर हैं। वीडियो में मुझे भी छोटे छोटे दिख रहे हैं, लेकिन ओरिजिनल में ये बहुत ज़्यादा बड़े बड़े फूल हैं। तो वर्मी कंपोस्ट दीजिए, बोन मिल दीजिए, नीम की खली दीजिए, ये सारे फर्टिलाइज़र आप इनको दीजिए। और लिक्विड फर्टिलाइज़र मस्टर्ड केक भी आप बना करके दे सकते हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ऑर्गेनिक एन पी के है, आप चाहे तो एन पी के नाइनटीन नाइनटीन का स्प्रे भी कर सकते हैं, उससे भी प्लांट की ग्रोथ आपके बहुत अच्छी निकल करके आएगी। दोबारा फूल पाने का अगर तरीका बताऊं तो दोबारा फूल पाने के लिए आपको यही करना है, जैसे ये फ्लावर सूख चुका, ये देखिए ये फूल सूख चुका, अब मैं हाथ से है तो मैंने ऐसे तोड़ लिया। इसके एक, दो और तीन, ये तीन पत्तियां यहाँ से कट कर दीजिए, नीचे से इसमें और स्टेम निकलेगी और नीचे से प्लांट को थोड़ा सा फर्टिलाइज कर दीजिए। वर्मी कंपोस्ट, नीम की खली, बोन मिल, डीएपी जो भी आप देना चाहें सारे मिला करके थोड़ा थोड़ा दे दीजिए। नीचे से ब्रांच निकलेगी और आपका प्लांट दोबारा खिलेगा। ये देखिए मैंने यहाँ से कट किया हुआ है ना, यहाँ से ब्रांच और निकल करके आएंगी, वहाँ से निकलेगी तो साइड से और ब्रांच निकल करके आएंगी और ये लगभग मार्च अप्रैल तक फूल देते रहते हैं। मेरे यहाँ थर्ड फ्लोर पे मैं रखती हूँ प्लांट को, तो थोड़ा सा मतलब मार्च के बाद से बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है। आप देख रहे हैं मेरे यहाँ अभी थोड़ा सा आज एकदम कोहरा छाया हुआ है, धूप नहीं निकली है आज, और नहीं तो बहुत ही मतलब उतनी ज़्यादा ठंड हमारे यहाँ नहीं पड़ी जिस तरह से बाकी जगहों पे पड़ रही है। तो जितना ज़्यादा ये विंटर के प्लांट है तो जितना ज़्यादा दिन तक ठंड रहती है उतने ज़्यादा दिन तक ये प्लांट आपके चलते रहेंगे। सेव करने का तरीका भी आपको बता देती हूँ, वैसे मैं वीडियो उसकी अलग से बनाऊँगी। जब भी आपका प्लांट पूरा ख़त्म हो जाए आप उसके बल्ब को सेव करके रख सकते हैं। मैं क्या करती हूँ, मैं उसी गमले में पड़े रहने देती हूँ, दो तीन गमले इसके सेव कर लेती हूँ और उनको जैसा का तैसा उसी गमले में ही रहने देती हूँ, क्योंकि बाहर रखने से वो उतना अच्छे से सेव नहीं हो पाते जितना अच्छा कि वो गमले में पड़े हुए होते हैं। और जब टाइम आता है, जैसे बारिश का सीज़न शुरू होता है, जैसे ही उसमें नई नई सूट्स निकलनी शुरू हो जाती हैं, नए नए प्लांट ग्रो होने लगते हैं, और फिर उसी से कटिंग लेकर के मैं इनको लगभग तीन साल से हर साल अपने गार्डन में इनको ग्रो करती हूँ कटिंग से, और बहुत ढेर सारे फूल दे करके जाते हैं, तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो बस फ्रेंड्स, अगर फूल बड़े चाहिए तो आप प्लांट को फर्टिलाइज़र अच्छे से दीजिए, और ख़ासकर इसको फास्फोरस, फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र और जो नाइट्रोजन है, यानी कि वर्मी कंपोस्ट, बोन मिल या फिर डीएपी, ऑर्गेनिक डीएपी भी आती है, आप उसका यूज कर सकते हैं। और ऑर्गेनिक पोटास भी आता है, या तो बनाना पील फर्टिलाइज़र आप दे सकते हैं। किचन वेस्ट से निकला हुआ जो भी फर्टिलाइज़र है आप उसको भी दे सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें इन प्लांट को बहुत ज़्यादा खूबसूरत बनाती हैं। तो बस फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।